संगठनों को ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि जो कानून की बात की जा रही है वो कानून के बारे में इस तरीके से कोई निर्ड़ाई नहीं लिया जा सकता है जिससे कि बाद के दिनों में सब के लिए बगार सोची समची इस्तिती के बारे में लोग आलोजना करें बल्कि हमें ये कोशिस करना चाहिए कि हम इसके सारे पप्षों का ध्यान रखे और उस पर चर्चाएं दूसरी बात कि किसानों को इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा खास करके वैसे संगठनों के नेताओं को जो किसान संगठन से जूड़ करके इस तरह की बाते कर रहे हैं तो आम जन जीवन को बाधीत ना करें आम जन जीवन किसी तरह से परेशान नहों एक सामाने लोगों के लिए कठिनाई पैदा करना मैं समझता हूं कि इससे समस्या का समाधान के बजाए समस्या और अधिक उलस्ती है इसलिए मैं किसान संगठनों से यही आज भी निवेदन करोंगा कि जो बात्चीत का माहौल है उसको बनाये रखे और बात्चीत करते हुए हम समाधान का रास्ता मख़बूत कर रहे हैं लेकिन यहां पर विपक्षी पार्टी हो राहूल गांधी हो लगा तर यह कह रहे हैं कि किसान के सब पक्ष में है वो जो अंदुरन कर रहे हैं उसके भी पक्ष में है तो यहां राजनीती भी बहुत जादा थे जो लगता है ऐसे महौल में शांगी हो पाएगा कि लगातार सरकार की है और करेगी किसान संगठनों को इस बात का ध्यान रखते हुए कि हम लगातार इस बात को ध्यान में रखें कि आसामाने इस्तिती पैदा करके किसी का समाधान नहीं हो सकता अगली बैठर कभी बताएंगे